ध्यान देने योगी जरूरी बाती एक अगर कमर दर्द की समस्या से परेशान है तो रोजाना दोकहर को थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी के साथ ले दर्द में आराम मिल जाएगा दो अगर आपके बच्चों की याददाश्त कमजोर हो और पड़ा हुआ भूल जाते हो तो रोजाना सुबह खाली पेट बच्चों को भीगे होए बादाम खिलाए धीरे धीरे बच्चों का दिमाग तेज होने लगेगा अगर दिल की धर्कन अचानक तेज हो जाती हो तो सुबह खाली पेट शेहद और प्यास को मिक्स करके खा लिया करें चार अगर सांस लेते समय दर्द महसूस हो रहा हो तो यहाँ पित्त की पत्री होने की निशानी है पांच बाल गिरना शुरू हो जाए तो कच्चे अंदे की जर्दी बालों में लगाने से बाल गिरने बंद हो जाती है छे यदि आप मोटापे से परेशान है और आप अपना वजन कम करना चाते है तो इसके लिए अद्रक और नीम्दो का रस बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से मोटापा जल्दी काम होता है साथ यदि गले की खराश से परेशान है तो उसके लिए चोकलेट खाए आठ हिचकी लगातार आ रही हो तो एक लांग पानी के साथ खाले ऐसा करने से हिचकी रुख जाती है नौज ज्यादा गर्म चाय पीने से दांद खराब होते हैं इसलिए हमेशा चाय थोड़ी थंदी ही पीनी चाहिए डस चरीर के किसी भी हिस्से पर मोच आ जाए तो बर्फ के तुकडे से मालिश करनी चाहिए इससे आराम मिलता है जाल ज्यादा नमक का इस्तिमाल करने से हाई बलड ट्रेशर की समस्या बढ़ सकती है 12 अगर आपके हाथ पैर में कमपन होने की समस्या रहती है तो आप रात के खाने के बाद दो लॉंग चबा कर गर्म पानी से पी ले जल्दी ही आपको फाइदा मिलेगा 13 अगर आप बार बार किद्नी स्टोन और मूत्र जलन से परेशान है तो उसके लिए नारियल पानी का सेवन करें 14 खाने के बाद गुड का सेवन करना बहुत ही फाइदेमंद होता है कति दिन गुड का किसी ना किसी रूप में प्रयोग करने से एनीमिया का खत्रा नहीं रहता है 15 शरीर की किसी भी हिस्से पर कोई जहरीला कीरा काट लेता है तो मूली का रस लगाने से फोरण आराम मिलता है 16 यदि आप खांसी से परेशान है तो इसके लिए भुने हुए चने का सेवन करें 17 खाना खाने के बाद बटखटी दकार आने की सबस्या है तो खाने के साथ प्यास पर मीम्बू निचोड कर खाना चाहिए इससे बध़जमी नहीं होती है 18 खरे का सेवन करने से दिल की धरकन नॉर्मल रहती है 19 खुलाब का फूल सुनने से डिप्रेशन काम हो जाता है 20 अगर आपके लीवर में कमजोरी है तो साबूदाने का सुबह शाम इस्तिमाल करें 21 अंगूर नमक के साथ खाने से फेफ्रों का कैंसर नहीं होता है 22 आपको पेथ में गैस बनती है तो आधा चमज डालचीनी का चून गुंगुने पानी के साथ खाले गैस बनना बंध हो जाएगी 23 बकरी का दूद पीने से थतान नहीं होती है 24 बासी रोटी खाने से दान्तों में थंडा गरम लगने की बीमारी दूर हो जाती है और दान्त मजबूत रहती है 25 इस नीमबू की पत्तियों को पुचल कर सुंगने से सर का दर्थ ठीक हो जाता है 26 सुबा उठकर आंखों पर ठंडे पानी के छींटे करने से आंखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग को ठंडक मिलती है 27 स्खाना बनाते समय यदी हाथ जल जाए तो एक चम्मच एलोवेरा जेल में एक चम्मच शहद मिलाकर लगाने से जलन और घाव जल्दी ठीक हो जाते हैं और निशान भी धीरे-धीरे मिटता जाता है 28 बंद जूते गर्मी में पहनने से नजर कमजूर होती है 29 यदी आप डिप्रेशन में है तो हाथों से कपड़े धोने से डिप्रेशन काम होता है 30 यदी दुबले पतली लोग बासी मुह अनार का सेवन करेंगे तो वह जल्दी मोटे ताजे हो जाएंगे 31 सफे जीरे का सेवन करने से आंखों की रोश्णी बढ़ती है 32 जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं उनका दिमाग तेज होता है 33 खाना खाने के बाद भारीपन महसूस होता है तो आप गर्न पानी में काला नमक और नीमबो मिला कर पीली आपको आरा मिलेगा 34 अगर पेट में गैस ज्यादा बनती है तो मेथी दाना का इस्टिमाल करें 35 इस यदी शरीर के किसी हिस्से में गैस के कारण दर्द हो रहा है तो एक गिलास गर्म पानी पीने से गैस बाहर हो जाती है 36 अगर आप दिल को मजबूत करना चाते हो तो रोजाना से खाओ पेदल चलने से पहले थोड़ा गुणगुना पानी पी लोग कभी कमजोरी नहीं आती है 38 केले और अंडे को कभी भी एक साथ नहीं खाएं यह शरीर के लिए नुकसान दायक हो सकते है 49 पका हुआ अमरूट खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होती है और जब शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होगी तो आपके शरीर में बलड आवर्शक मात्रा में बनेगा नंबर 40 जिन लोगों को भूलने की बीमारी हो वह रोज सुबा और शाम अंगूर के रस को दो से तीन चम्मच पिया करें इससे भूलने की बीमारी दूर हो जाती है नंबर 41 तही से चलकर आने पर तुरंत जलना पिये हाथू पैरों को मत धोड़े और ना ही स्नान करें पसीना सुख जाने दे कम से कम 15 मिनट विश्राम कर ले फिर हाथ पैर धोकर कुला करके पानी पिये तेज गर्मी में थोड़ा गोड़िया मिश्री खाकर पानी पिये ताकि लू न लग सके हमारी ये वीडियो सामयन जानकारे के लिए बनाई गई है अगर आपके कोई भी बेमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाले फिर ये नियम अपनाए अमारी ये वीडियो आपको पैसे लगी जरूर बताए अगर अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर करतीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे धन्यवाद